दोस्तों, भारत का एक डेमोक्रेटिक डिप्लोमेटिक फ्रेंड जिसने लगातार भारत का आजादी के पहले और आजादी के बाद भी साथ दिया, आज उसके साथ हमारे रिश्ते खराब होते जा रहे हैं। जी हां, मैं बात कर रहा हूं Canada की, जहां पर एक पर्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टी के इंटरेस्ट को सर्व करने के लिए नेशनल इंटरेस्ट को ताक पर रख दिया गया है। हाल ही में दोनों ही देशों की गवर्नमेंट ने यह फैसला लिया है कि वो अपने डिप्लोमेट्स को वापस बुलाएंगे और डिप्लोमेटिक टाइज इतनी खराब हो चुकी हैं कि मुझे लगता है कि ये इररिपेरेबल डैमेज की तरफ बढ़ती जा रही हैं। Canada हमेशा से ही भारत का एक सपोर्टर रहा है और भारत ने भी Canada को बहुत सपोर्ट किया है। आज बहुत बड़ी संख्या में इंडियन डायस्पोरा जो है वो Canada में रहता है। भारतीय स्टूडेंट्स लाखों की संख्या में भारतीय स्टूडेंट्स हर साल Canada जाते हैं, जॉब सीकर्स Canada जाते हैं और उनको वहां पर अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं। इन नए जियो पॉलिटिकल डेवलपमेंट से इस पूरी कम्युनिटी पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ेगा, इंडियन पेरेंट्स पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ेगा जिनके बच्चे ऑलरेडी Canada में रह रहे हैं। आज हमारा इस वीडियो का पॉइंट ऑफ डिस्कशन यही होगा। मैं हूं Prakhar Tripathi and welcome to CHAHAL ACADEMY group. So अभी एक हेडलाइन बना कि how India Canada rift can impact Indians studying, aspiring to study in Canada. लगभग 6 लाख Indian Students आज भी Canada में हैं, जो कि इंटरनेशनल स्टूडेंट पॉपुलेशन में बहुत बड़ा हिस्सा रखते हैं। Relations between India and Canada have reached to a low point amid allegations of India's involvement in the murder of Khalistani separatist Hardeep Singh Nijjar. Hardeep Singh Nijjar के बारे में थोड़ा सा मैं बता दूं कि इनके ऊपर भारत में काफी सारे एलिगेशंस लगे हुए हैं और एलिगेशंस इस कदर हैं कि नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी जो है उसने इनके ऊपर 1.3 मिलियन यूएस डॉलर का इनाम तक रखा हुआ था। इनका मर्डर हुआ Canada में और इसका एलिगेशन भारत पर लगाया गया, जबकि भारत ने यह बोला कि हमारा किसी भी तरह से निज्जर की हत्या से कोई लेना देना नहीं है। भारत ने यह भी बोला कि Canada में जो अभी फिलहाल ट्रूडो गवर्नमेंट है वो वोट बैंक पॉलिटिक्स कर रही है, क्योंकि बहुत बड़ी संख्या में एक ऐसी कम्युनिटी वहां पर रहती है जो इन सेपरेटिस्ट को अपना, अ, एक तरीके से लीडर मानती है। ठीक है, तो जस्टिन ट्रूडो जो हैं वो बस उस कम्युनिटी को खुश करना चाहते हैं जिससे वो ज्यादा से ज्यादा वोट्स ले सकें, राइट। 2024 की अगर हम बात करें तो 6 लाख Indian Students अभी भी, अ, अ, Canada में पढ़ रहे हैं। अगर हम 2015 से 2024 के बीच में बात करें तो लगभग 13 लाख स्टूडेंट्स को immigration refugees and citizenship Canada में इमिग्रेशन के हिसाब से स्टडी परमिट मिल चुका है। 10 सालों में 13 लाख लोगों को यह परमिट मिल चुका है। 2015 में अगर हम देखें तो लगभग इकतीस हजार Indian Students ही वहां पर हुआ करते थे, बट अब हर साल लाखों की संख्या में स्टूडेंट्स Canada जा रहे हैं। 2023 में ये नंबर बढ़कर 2,78,000 हो गया था, जो कि 40% इंटरनेशनल स्टूडेंट्स Canada में जो टोटल इंटरनेशनल स्टूडेंट्स हैं उसका 40% Indian Students हैं। इस साल अग-, अगस्त 2024 तक ही हम अगर देखें तो 1,37,000 Indian Students जो हैं वो स्टडी परमिट्स रिसीव कर चुके हैं। मतलब वो आगे जाकर Canada में पढ़ सकते हैं, ऑलरेडी उन्होंने पढ़ना स्टार्ट कर दिया है। This marks a slight decline compare to 2023। 2023 से जैसे ही डिस्टर्बेंस बढ़ा दोनों ही देशों की टाइज में, तो संख्या कम होने लगी, जो कि बहुत ही ऑब्वियस है, राइट। अगर हम पिछले हिस्टोरिकल बैकग्राउंड की बात करें इंडिया और Canada की टाइज में, तो गदर पार्टी से पहले के जितने भी रेवोल्यूशनरीज थे, लाला हरदयाल हो गए, ठीक है, वो सारे के सारे रेवोल्यूशनरीज वैंकूवर में उन्होंने एक अपना, एक पार्टी बनाई थी, एक छोटा सा एक मिलने की जगह बनाई थी, आप कह सकते हो Swadesh Sevak home, right. It played a key role in mobilizing Indians against British rule, right. Diplomatic relations की अगर हम बात करें तो Canada in one of is in one of the countries जिन्होंने भारत के आजाद होते ही सबसे पहले भारत को डिप्लोमेटिकली रिकॉग्नाइज किया था। अर्ली कोऑपरेशन की अगर हम बात करें तो it focused on development assistance and education. India was the largest recipient of Canadian aid during the Cold War times. अगर हम सिविल न्यूक्लियर प्रोग्राम की बात करें इंडिया के, तो सिविल न्यूक्लियर प्रोग्राम Canada के सपोर्ट के बगैर कंप्लीट नहीं हो सकता था। बट धीरे से 1974 में जब हमने स्माइलिंग बुद्धा किया तो Canada को ये लगा कि भाई हमने तो सिविल न्यूक्लियर प्रोग्राम के डेवलपमेंट के लिए आपको फ्यूल दिया, आपको टेक्नोलॉजी दी, बट आप इसका यूज आर्म्स एंड आर्म्स बनाने में करने लगे, न्यूक्लियर आर्म्स, न्यूक्लियर वॉरहेड्स बनाने में करने लगे। तो इसकी वजह से हम देखते हैं कि दोनों के बीच में रिलेशनशिप खराब भी होती है सेवेंटीज में जाकर। इकोनॉमिक लिबरलाइजेशन जैसे ही हुआ वैसे ही इंडिया और Canada की इकोनॉमिक टाइज और भी ज्यादा स्ट्रांग होती हुई हमें दिखती हैं। स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप की अगर हम बात करें तो जैसे ही prime minister Modi comes into power और वो जब Canada विजिट करते हैं तो तुरंत हमारी जो पार्टनरशिप है, हमारी दोनों के बीच में जो टाइज हैं वो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप में कन्वर्ट हो जाते हैं, which was a major positive development. But अगर 10 सालों की हम बात करें तो उन 10 सालों में हमारे जो टाइज बहुत अच्छे से डेवलप हुए थे, बहुत तेजी से डेवलप हुए थे, उतना बुरा ही हमारा फॉल भी हमें देखने को मिलता है। कॉमर्शियल रिलेशंस की अगर हम बात करें तो इंडिया और Canada के बीच में लगभग 12 टू 13 बिलियन डॉलर का ट्रेड होता है पर एनम। न्यूक्लियर कॉपरेशन में Canada लगातार सपोर्ट प्रोवाइड करता रहा है, बट 1974 के ऑपरेशन के बाद, स्माइलिंग बुद्धा के बाद Canada और इंडिया के रिलेशंस खराब हो गए थे। Canada, Canada ने इंडिया के ऊपर सैंक्शंस लगाए थे और ये बोला था कि हम फर्दर कोई भी सपोर्ट नहीं दे सकते हैं, ऑल्दो फिर उसके बाद धीरे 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 रिलेशंस फिर से सही होने लगे। पीपल टू पीपल कनेक्शंस की अगर हम बात करें तो Canada की टोटल पॉपुलेशन में जो 4% पॉपुलेशन है वो, वो या तो इंडिया के like persons of Indian origin है, पीआईओ कार्ड होल्डर है, या फिर नॉन रेजिडेंट इंडियंस हैं। लगभग 1.5 मिलियन मतलब 15 लाख लोग, 15 लाख इंडियन ओरिजिन के लोग आज भी Canada में रहते हैं। एजुकेशनल टाइज की अगर हम बात करें तो इंडिया और Canada कई सारे रिसर्च प्रोग्राम्स में कोलैबोरेट करते हैं। साथ ही साथ इंटरनेशनल स्टूडेंट्स अगर सबसे ज्यादा नंबर में देखा जाए तो इंडियन स्टूडेंट सबसे ज्यादा कैनेडियन इंस्टीट्यूशंस में ही पढ़ते हैं। Canada is also the part of Spark initiative, जो कि इंडिया में हायर एजुकेशन में रिसर्च को, रिसर्च रिलेटेड प्रोग्राम्स को फंड करता है। It is it strengthens the research programs. उसके अलावा Shastri Indo Canadian Institute promotes educational and cultural cooperation between India and Canada, right. Trade barriers में दोनों कंट्रीज के बीच में काफी रिफ्ट है, जैसे हमारा और अमेरिका का रिफ्ट है, चाइना और अमेरिका का रिफ्ट है, उसी तरीके से नॉन टैरिफ बैरियर्स और टैरिफ बैरियर्स दोनों को ही लेकर हम देखते हैं कि इंडिया और कनाडा के बीच में काफी ज्यादा रिफ्ट है। रिस्ट्रिक्शंस लगाते हैं एक दूसरे के ऊपर, टैरिफ से रिलेटेड और नॉन टैरिफ बैरियर्स से भी related, right. Anti India elements अगर हम देखें तो कनाडा की रिसेंट गवर्नमेंट जो है उन्होंने एंटी इंडिया एलिमेंट्स को काफी ज्यादा सपोर्ट प्रोवाइड किया है। Canada's slow response to anti-India activities within its borders have consistently strained bilateral relations. साथ ही साथ 2023 में अगर हम देखें तो इंदिरा गांधी के असैसिनेशन से रिलेटेड जो पोस्टर्स हैं वो कनाडा में सोशल मीडिया में बहुत ज्यादा, कनाडा में फ्लोट किए गए बहुत ज्यादा, जो कि सोशल मीडिया में भी हमें देखने को मिला। सो यहां से हमारे रिलेशंस खराब होना चालू हो गए थे। इंडिया और कनाडा के जो विचार हैं अफगानिस्तान को लेकर, चाइना को लेकर जो इनका स्टैंड पॉइंट है, पाकिस्तान को लेकर जो स्टैंड पॉइंट है, प्लस कश्मीर इशू को लेकर जो स्टैंड पॉइंट है, वो बिल्कुल डिफरेंट है। इस वजह से डिसएग्रीमेंट्स बढ़ते चले जा रहे हैं। इमिग्रेशन, वीजा इमिग्रेशन की बात करें तो लगातार कनाडा इसको टाइटन करता जा रहा है, वीजा और इमिग्रेशन को लगातार टाइटन करता जा रहा है, लगातार स्ट्रिक्टर रेगुलेशन लगाता जा रहा है। इंडिया ने भी उसके रिस्पॉन्स में वीजा, कैनेडियन पीपल को वीजा देना कम कर दिया है और स्ट्रिक्टर रेगुलेशंस इंडिया भी लगा रहा है। और अब तो इंडिया ने सस्पेंड ही कर दिया है वीजा फॉर कैनेडियंस, राइट। इसका इंडो कैनेडियन स्टूडेंट्स पर या इंडो कैनेडियन जो टाइज हैं उनके खराब होने का इंपैक्ट इंडियन स्टूडेंट्स पर क्या पड़ेगा, तो उनकी जो डेली लाइफ है उस पर इसका इंपैक्ट पड़ेगा। यहां पर जो हम हमारे पेरेंट्स रह रहे हैं उन बच्चों के जो कनाडा में पढ़ रहे हैं, उनकी चिंताएं जरूर बढ़ेंगी इस चीज को लेकर, और धीरे-धीरे हम देखेंगे कि कनाडा जाने वाले स्टूडेंट्स में कमी आएगी और students generally remain focused on their studies, but some may feel pressure from parents to consider alternatives. कुछ ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जिनके माँ-बाप ये बोलेंगे कि भाई कनाडा से वापस आ जाओ, we have got enough resources, we'll get you educated here in India also, we have got good institutions. ठीक है, तो हो सकता है कि हमारे जो स्टूडेंट्स कनाडा में पढ़ने के लिए गए हैं उसमें से कुछ स्टूडेंट्स इंडिया में वापस आए, तो इससे हायर एजुकेशन पर थोड़ा सा बर्डन बढ़ सकता है, but it is a good thing for, for long term, right.
इसके अलावा इंटरेस्ट जो है स्टूडेंट्स का Canada में और जो फॉरेन एजुकेशन है उसमें इंटरेस्ट कम होगा, राइट। हमारे यहाँ हायर एजुकेशन की इतनी अच्छी फैसिलिटीज नहीं है अभी देखें, और अगर अच्छी फैसिलिटीज हैं भी तो बहुत ज्यादा पॉपुलेशन होने की वजह से उन फैसिलिटीज को अवेल करना बहुत मुश्किल है क्योंकि दे आर हाईली कॉम्पिटिटिव। तो इस वजह से कई सारे स्टूडेंट्स अच्छी हायर एजुकेशन पाने के लिए इन फॉरेन कंट्रीज में जाते हैं। They can the interest will see that interest is declining continuously, right. फिर से इनको, अ, लाइक फिर से प्लानिंग करनी पड़ सकती है, वीजा प्रोसेसिंग बहुत मुश्किल हो जाएगी, अनसर्टेनिटी का माहौल लगातार बना रहेगा। इंडिया और Canada के रिलेशंस को हम किस तरीके से इंप्रूव कर सकते हैं, तो दोनों ही देशों के बीच में ये जितने भी मैटर्स हैं, पाकिस्तान का जो इशू है, कश्मीर का जो इशू है, कोशिश करना होगा Canada को कि इन सारे इश्यूज के बारे में डायलॉग डिलीवरी ना करे, क्योंकि ये भारत के इंटरनल इश्यूज हैं। इस पर, इसमें किसी भी तरीके का कमेंट पास करने का कैनेडियन गवर्नमेंट के पास कोई राइट नहीं है। Establish a constructive dialogue on human right concerns. जैसे कि हम देखते हैं कि जी ट्वेंटी में, अ, जब भारत गया तो भारत और Canada के बीच में किसी भी तरीके का बायलैटरल डिस्कशन नहीं हुआ, तो इस वजह से हम, हम, हमें ये चिंता होती है कि भाई ये बायलैटरल डिस्कशंस क्यों रुकते जा रहे हैं। तो हम कुछ ऐसे इश्यूज जहां पर दोनों ही कंट्रीज के थॉट प्रोसेस सेम है, उन इश्यूज पर बायलैटरल डिस्कशंस भी स्टैब्लिश कर सकते हैं, डायलॉग स्टैब्लिश कर सकते हैं। ट्रेड को अगर हम देखें तो ट्रेड लग-, अगर खराब हुआ भी तो इंडिया को प्रोवाइड करने के लिए पूरी दुनिया पड़ी हुई है, इसमें Canada का ही नुकसान होगा, इंडिया का कोई नुकसान होने वाला नहीं है बहुत बड़ा। और हम केवल तेरह बिलियन डॉलर का ही ट्रेड करते हैं। पूरी दुनिया जानती है कि हम दुनिया के बेस्ट मार्केट हैं, we are the hotspot, global hotspot for consumption, right. तो चाहती है दुनिया हमें प्रोवाइड करना, तो हम Canada पर डिपेंडेंट नहीं है। ऑल्दो हमें अपने जियोपॉलिटिकल टाइज को स्ट्रॉन्ग करने के लिए ट्रेड नेगोशिएशंस को फिर से रिवाइव करने की जरूरत है, डिप्लोमेटिक टाइज को बढ़ाने की जरूरत है। बड़े-बड़े जितने भी इश्यूज हैं, क्रिटिकल इश्यूज हैं इंडिया के, उनमें Canada को ज्यादा बोलना नहीं चाहिए। अगर बोले तो इंडिया को थोड़ा बहुत सपोर्ट करे, पूरी तरीके से क्रिटिसाइज ना करे। और एंटी इंडिया कैंपेन्स जो भी Canada में चल रही हैं उन पर स्ट्रिक्ट एक्शन ले, इमीडिएट एक्शन ले, राइट। इंडिया की बस यही सारी की सारी एक्सपेक्टेशंस हैं इससे रिलेटेड। क्योंकि ये बहुत बड़ा जियोपॉलिटिकल चेंज है, तो इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन मैंने यहां पर आपके लिए बनाया हुआ है कि discuss the implications of recent diplomatic tensions between India and Canada. तो यहां पर आपको रीसेंट टेंशंस जो है वो पिछले दो सालों से जो चल रही हैं उनके बारे में ही बताना है और किस तरीके से इसका पॉलिटिकली मोटिवेटेड है ये, right, particularly in the light of allegations regarding India's involvement in the murder of Khalistani separate separatist Hardeep Singh Nijjar, right. तो आपको क्या कर दिया गया, कंस्ट्रिक्ट कर, रिस्ट्रिक्ट कर दिया गया कि आप इसी बाउंड्री फ्रेम में लिखोगे। Analyze the impact of such developments on bilateral relations, trade and regional security in the Indo-Pacific region, right? So I hope this discussion will help you in your, in your preparation. For more such informative videos, do subscribe to the channel and share with other people as well. Thank you so much.